आजकल मार्केट में सब्जियों के दाम आसमान छू रहे हैं तो ऐसे में आज हम बनाएँगे बिना किसी हरी सब्ज़ी, बिना किसी टमाटर का यूज़ किए हुए सिर्फ़ एक कच्चे आलू से बनी हुई ऐसी शानदार सब्ज़ी की रेसिपी, जिसको बनाने के लिए आपको चाहिए सिर्फ़ 10 मिनट। 10 मिनट बनती है, लेकिन खाने में बहुत बहुत टेस्टी होती है, ट्राई करना बनता ही है। तो आज की रेसिपी के लिए पहले हम बनाएँगे एक सिंपल सा मसाला। तो मैंने जार में डाल दिया है दो छिले हुए अदरक के टुकड़े, चार मैंने ली है हरी मिर्च तीखेपन के लिए, और सात से आठ कलियाँ मैंने ली है लहसुन की। अगर आप लहसुन कम खाते हैं तो लहसुन की क्वांटिटी को कम कर सकते हैं। अब इसमें ऐड करेंगे हम सिर्फ एक चम्मच पानी और दरदरा पेस्ट बनाएँगे कुछ इस तरीके से। ये देखिए, एकदम ढाबा स्टाइल जो मसाला बनता है वैसे मैंने बनाया है, जिससे सब्जी का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। अब एक काम करेंगे, इसमें से हम हाफ जो मसाला है वो निकाल लेंगे, इसको हम ग्रेवी में यूज़ करेंगे और जितना हाफ रखा है जार के अंदर इसमें ऐड करेंगे हम एक बड़े साइज़ का कच्चा आलू। तो मैंने आलू को छील के रफली कट करके धो लिया है, इसको डाल दें जार के अंदर, पानी नहीं यूज़ करने वाले हैं हम। और ये लाल आलू है फ्रेंड, हमारे यहाँ ऐसे ही मिलते हैं, ये ख़राब नहीं है, हमारे ऐसे ही मिलते हैं लाल वाले आलू। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे क्या किया, आलू को मसालों के साथ में फिर से ग्राइंड कर लिया बिना पानी डाले। अब इसको हम क्या करेंगे, एक बाउल में निकाल लेंगे। सिंपल रेसिपी खाने बहुत बहुत टेस्टी है, सिर्फ 10 मिनट के अंदर बनती है। अब इसमें ऐड करेंगे हम पेस्ट को गाढ़ा करने के लिए एक बड़ा चम्मच बेसन का। बेसन की जो क्वांटिटी है बस हमें उतनी रखनी है जितने में जो पेस्ट है गाढ़ा हो जाए। तो ये देखिए सिर्फ एक बड़ा चम्मच जो बेसन था उससे जो पेस्ट है एकदम थिक हो गया है। अब इसमें ऐड करेंगे हम छोटी आधी चम्मच फ्लेवर के लिए हल्दी पाउडर, एक चौथाई लाल मिर्च का पाउडर, आधी चम्मच गरम मसाला, आधी चम्मच मैंने लिया है जीरा और साथ में जाएगा नमक स्वाद अनुसार। तो मैंने यहाँ पे डाल दिया छोटी आधी चम्मच, बाकी का नमक हम करी में यूज़ कर लेंगे। अच्छे से मिला देते हैं। यहाँ मैंने हींग नहीं डाली है, ख़त्म हो गई थी मेरे पास, आपके पास हो तो हींग ज़रूर डाल दीजिएगा। और बैटर को हम क्या करेंगे, लगभग दो तीन मिनट के लिए एक ही डायरेक्शन में अच्छे से फेंट लेंगे ताकि जो बैटर है काफ़ी हल्का फुल्का हो जाए। इससे जो वड़ी बनेगी वो बहुत ही सॉफ्ट बनती है, हार्ड नहीं होती है। तो ये देखिए अब बैटर को रख देंगे हम पाँच मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए। मीनवाइल हम मसाला तैयार कर लेते हैं जो कि बहुत सिंपल है। कढ़ाई में ऐड करेंगे हम दो चम्मच तेल। जब तेल गर्म हो जाएगा फिर इसमें ऐड करेंगे हम छोटी आधी चम्मच जीरा, अच्छे से फ्राई कर लेंगे। मैंने रेसिपी बहुत सिंपल रखी है तो मैंने इसे जीरा ही ऐड किया है। अब इसमें ऐड करेंगे हम दो मीडियम साइज़ के बारीक कटे हुए प्याज और प्याज को अच्छे से भून लेते हैं। और साथ में जो मसाला हमने तैयार किया था जिंजर गार्लिक और चिली वाला, वो ऐड कर देंगे और इसको भी अच्छे से हम भून लेते हैं फ्रेंड। बहुत टेस्टी सब्जी बनती है, 10 मिनट के अंदर बनती है, लेकिन खाने में बहुत ज़बरदस्त है, ज़रूर ट्राई करिएगा। तो ये देखिए जो प्याज है काफ़ी अच्छे से फ्राई हो गया है। अब क्या करेंगे हम, इसमें ऐड करेंगे हम घर के रखे हुए सिंपल बेसिक मसाले सूखे वाले। तो यहाँ देखिए मैंने लिया है आधी चम्मच धनिया पाउडर, आधे चम्मच काश्मीरी मिर्च का पाउडर ग्रेवी में कलर लाने के लिए, नमक स्वाद अनुसार, छोटे आधे चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच मैंने यहाँ पे यूज़ किया है छोले मसाला। इससे जो ग्रेवी बहुत बहुत टेस्टी बनेगी। अगर आपके पास छोले मसाला नहीं है तो आप सिंपल जो मसाला आता है सब्जी वाला, आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। और साथ में ऐड करेंगे हम दो बड़े चम्मच पानी ताकि जो मसाला जल ना जाए। मसालों को हम लो फ्लेम पे भूनेंगे ताकि जो मसाला है अच्छे से भुन जाए और तेल को सेपरेट कर दे। जब मसाला अच्छे से भुन जाए, तेल एकदम अलग सा हो जाए, समझ जाइए जो मसाला है बनके तैयार हो गया है। अब इसमें जाएगा खटास के लिए टमाटर। क्या सुना आपने, टमाटर नहीं डालें, टमाटर बहुत ही महंगे हैं। आज हम यूज़ करने वाले हैं दही और मलाई। खाली दही का यूज़ नहीं करने वाले हैं फ्रेंड्स, हम क्या करेंगे, मलाई के साथ में दही ऐड करेंगे। तो मैंने क्या किया, तीन बड़े चम्मच दही और एक बड़ा चम्मच मलाई को एकदम अच्छे से मिला के फेंट लिया ताकि जो मसाला है वो फटा-फटा ना लगे। और इस टाइम मैंने गैस को एकदम धीमा कर दिया है, बिल्कुल लो फ्लेम पे। आप चाहें तो गैस को बंद कर सकते हैं, तब ये मसाला मिलाइए ताकि जो मसाला है वो फट ना जाए। अच्छे से मिला देंगे, इससे जो ग्रेवी बनेगी बहुत टेस्टी बनेगी, तो स्मूथ क्रीमी सी। और ये देखिए जब मसाला हमारा एकदम अच्छे से उबलना शुरू हो जाए, समझ जाइए मसाला बनके तैयार हो गया, अभी फटेगा नहीं। तो हम गैस को एकदम धीमा ही रखेंगे और कवर करके एक मिनट के लिए छोड़ देंगे। मीनवाइल हम बैटर को देख लेते हैं। तो ये देखिए यहाँ से दो तीन मिनट ही हुआ है, जो बैटर हमारा एकदम अच्छे से रेस्ट कर लिया है। फिर से मिला देंगे। अब जो वड़िया है हमारी एकदम सॉफ्ट नरम मुलायम बने तो इसमें ऐड करेंगे हम एक चुटकी खाने वाला बेकिंग पाउडर। सिर्फ एक चुटकी लेंगे। अगर आपके पास बेकिंग पाउडर नहीं है तो आप आधी चुटकी लीजिएगा खाने वाला मीठा सोडा। सोडा ले रहे हैं तो आधी चुटकी और बेकिंग पाउडर है तो एक चुटकी, इससे ज़्यादा नहीं डालना है। अच्छे से मिला देंगे, इससे जो वड़ी बहुत ही फ्लफी बनेगी। अब इसको हम फिल कर देंगे पाइपिंग बैग के अंदर। कोई दिक्कत नहीं है, पाइपिंग बैग नहीं है तो क्या करें, आप यूज़ कर सकते हैं दूध की थैली, दही की थैली या जो प्लास्टिक के बैग आते हैं थोड़े से मोटे वाले होते हैं, आप उनका यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए एक मिनट के बाद जो मसाला है एकदम अच्छे से पक के तैयार हो गया है। अब एक काम करेंगे, मसाले को हम हल्का सा पतला करेंगे क्योंकि इसी में हम वड़िया बनाएंगे। तो ये मसाला बहुत सूखा सूखा सा है, तो इसमें ऐड करेंगे हम चार बड़े चम्मच पानी। आप चाहे मसाले को और पतला कर सकते हैं। अच्छे से मिला देंगे। गैस की फ्लेम को एकदम धीमा रखेंगे इस टाइम पे और जितनी छोटी बड़ी मोटी आपको वड़िया बनानी है इस तरीके से बना लीजिए। और ये देखिए कितनी आसान लग रही है ना। यहाँ पे आप चाहें तो मसाले को अलग पका लीजिए और वड़ियों को अलग पका लीजिए अगर आपको लगता है कि ये रिस्की है, लेकिन बहुत ही आसान है फ्रेंड। बिल्कुल धीमी रखिए गैस को, मसाले को हल्का पतला कर लीजिएगा और झटपट से बिना किसी झंझट के आपकी एक ही कढ़ाई के अंदर वड़ी बन जाएगी और मसाला भी तैयार हो जाएगा। तो जब तक मैं ये वड़ी बना रही हूँ लो फ्लेम पे, फटाफट आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको आज की वीडियो कैसी लगी। और साथ ही साथ वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करने के साथ में शेयर भी कर दीजिएगा। और साथ ही साथ आप मेरी वीडियो किस शहर से देख रहे हैं, शहर के किस कोने से देख रहे हैं और आपकी सिटी का नाम क्या है, अपनी सिटी का नाम कमेंट बॉक्स में लिखना बिल्कुल ना भूलिएगा, मैं आपको रिप्लाई करूँगी।
तो ये देखिए बड़ी अच्छे से बनकर तैयार हो गई है। गैस को धीमा रखेंगे और कवर करके सिर्फ दो मिनट के लिए लो फ्लेम पे छोड़ देंगे। आप यकीन मानिए सिर्फ हार्डली दो मिनट के अंदर वड़ी पक जाएगी। मसाला तो पका ही हुआ है। और ये देखिए सिर्फ दो ही मिनट हुए हैं और वड़ी हमारी पक के तैयार हो गई है, एकदम परफेक्ट। ये देखिए जाली छोड़ रही है। अब एक काम करेंगे, बहुत ही सावधानी से हम जाली के प्लेट को निकाल लेंगे। बहुत ही गर्म है ये। तो मैंने क्या किया, जब कलछी से निकाला ना तो जाली के नीचे जो वड़ी थी ना वो कलछी में आ गई है, इसलिए आधी जो वड़ी थी ना वो जाली के ऊपर चिपक गई थी। तो अभी क्या करेंगे, इसको निकाल लेते हैं, लेकिन पहले मसाले चेक कर लेंगे। तो ये देखिए मसाला एकदम अच्छे से पक गया है, नीचे की जो वड़ी थी वो भी पक गई है। तो पहले हम क्या करेंगे, इसमें ऐड करेंगे एक गिलास गर्म पानी, क्योंकि वड़ी पकी हुई है, ठंडा पानी नहीं डालेंगे। जब ग्रेवी अच्छे से उबलना शुरू हो जाएगी, देखिए जाली में लगी ना, सबको निकाल लेंगे। और ये रेसिपी फ्रेंड इतनी आसान है, 10 मिनट के अंदर बनती है। तो जब भी घर में कोई सब्जी ना हो, समझ ना आए क्या बनाएं, तो आलू मसाला वड़ी बनाइएगा कुछ इस तरीके से, जो खाने में टेस्टी है, बनाना उतना ही आसान। और ये देखिए मैंने सारी वड़ी को निकाल दिया है। अब यहाँ पे बहुत टाइम नहीं लगने वाला है, बस कवर कर देंगे इसको अच्छे से मिला के और दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे छोड़ देंगे ताकि जो हमने पानी ऐड किया है वो अच्छे से पक जाए। ये देखिए कितने मज़े की लग रही है ना, आप यकीन मानिए बहुत टेस्टी बनी थी। ऐसी सब्जी जो है हमारे यहाँ हफ्ते में दो तीन बार तो बनी जाती है, क्योंकि बहुत ही आसान है। आप भी ट्राई करिएगा, बहुत टेस्टी बनती है। तो यहाँ पे हमारी सिंपल लेकिन बहुत बहुत टेस्टी बिना किसी झंझट के बनने वाली आलू मसाला वड़ी की सब्जी बनकर तैयार हो गई है। फटाफट इसको सर्व कर लेते हैं। इस सब्जी को आप रोटी, पूड़ी, चावल से खाइए, सबके साथ बहुत टेस्टी लगती है। तो मैं उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स आपको आज की वीडियो बहुत बहुत पसंद आई होगी, आपके लिए हेल्पफुल होगी। तो वीडियो पसंद आई हो तो करना क्या है, प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करना तो बिल्कुल ना भूलिएगा। चैनल पे नए हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं नई रेसिपी के साथ में। अभी के लिए thank you, take care and bye bye.
आप मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, तो प्लीज़ फॉलो करिएगा। अभी के लिए धन्यवाद। Thanks to watch Priyanka Kitchen Zone.